आज मैं कढ़ी पकौड़े की recipe आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जिसके लिए मैंने एक दो कटोरी बेसन लिया है। ये मोटा बेसन है और एक कटोरी मैंने दही लिया है, एक कटोरी प्याज लिया है। अब ये तड़के के लिए मैंने इसमें मेथी ली है और हींग ली है, धनिया पाउडर एक चम्मच, हल्दी थोड़ी ज़्यादा ली है और ये एक चम्मच मिर्च ली है, जीरा है, राई है, दो लाल मिर्चें साबुत और करी पत्ता है। अब कढ़ी के लिए हम घोल बनाएँगे, जिसमें मैंने डेढ़ चमचा, छोटा चमचा है ये, इससे बेसन लिया है। अब ये मैं दही डाल दूँगी इसमें और थोड़ा पानी डाल के इसका पतला घोल बनाएँगे और अच्छे से फेंटेंगे क्योंकि इसमें गुठलियाँ ना रह जाएँ। ये मैं, अब ये मैंने कढ़ाई रख दी है, घोल हमारा तैयार हो गया था। अब हम इसमें तड़का डालेंगे, तो जिसके लिए मैंने ये मेथी दाना डाला है। मेथी दाना हमारा फूट गया है। अब मैं ये हींग डाल रही हूँ और थोड़ी सी करी लीव्स डालूँगी। आठ से छः हैं ये। अब ये जो मैंने मसाला लिया था, इसको हम डायरेक्ट नहीं डालेंगे, नहीं तो मसाला जल जाएगा। इसको मैंने सारा एक बॉल में डाल लिया है। अब थोड़ा पानी डाल के इसका पेस्ट सा बनाएँगे, फिर इसको हम कढ़ाई में भूनेंगे। इससे क्या होगा ना, ये मसाला हमारा जलेगा नहीं, अच्छे से पक जाएगा। तो अब मैं ये मसाला डाल दे रही हूँ। अब इसी में थोड़ा सा पानी डाल के कटोरी में इसमें मैं मिक्स कर लूँगी। ये लीजिए, ये मैं अब पानी डाल देती हूँ, इसको मैं मिक्स कर लूँगी और मसाले को अच्छे से भून के फिर जो हमने ये कढ़ी का घोल बनाया था वो डालेंगे। अब मैंने एक चम्मच इसमें नमक डाल दिया। हल्दी इसलिए हम सब्जी में जो थोड़ी डालते हैं ना, उससे थोड़ी हमें ज़्यादा ही डालनी है कलर के लिए। अब ये घोल जो हमने डाला था वो हमने मिक्स कर दिया है। और एक बात का मैं आपको बताऊंगी कि इसको चलाते ही रहना है जब तक कि उबालना है, नहीं तो हमारी दही फट सकती है। तो अब ये मैं पकौड़ी के लिए बेसन तैयार किया है, जिसके लिए मैंने ये एक कटोरी बेसन लिया है, प्याज डाला है, नमक डाल दूँगी और थोड़ी सी लाल मिर्च, नमक अपने स्वाद अनुसार, और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका थोड़ा गाढ़ा पेस्ट बनाएंगे क्योंकि हमें पकौड़ी बनानी है और सॉफ्ट पकौड़ी बनती है इसको अच्छे से फेंट के। तो ये मैं पकौड़ियाँ तल रही हूँ। कढ़ी तो सभी को अच्छी लगती है, चावल से खाइए, रोटी से खाइए, कढ़ी का स्वाद ही अलग होता है। ये लीजिए, अब मैं ये पकौड़ी मेरी डल गई है, अब मैं निकाल लेती हूँ। अच्छा सा कलर भी आ गया है इसमें।
ये लीजिए। अब इसमें देखिए उबाल आ गया है, इसको मैं एक बार और मिक्स कर लूँगी। देखिए मैंने कितना पानी से डाला था और जितना हम पानी डालेंगे ना, उतनी ही अच्छी कढ़ी पक के अच्छी बनेगी। और हम पानी कम डालेंगे तो ये जल्दी से गाढ़ी हो जाएगी तो पके, पकती नहीं है। तो अब ये हमारी कढ़ी पक चुकी है, मैं इसमें पकौड़ियाँ डाल देती हूँ। अब थोड़ा सा मिक्स करके हम इसको दो तीन मिनट के लिए और पकाएँगे। अब ये मेरी कढ़ी तैयार हो गई है। अब मैं ये तड़का पैन रख रही हूँ, जिसमें मैं जीरा डालूँगी, थोड़ी सी मैं राई डालूँगी। अब मैं करी लीव्स डालूँगी, वही छः से सात डालनी है और दो जो लाल मिर्च मैंने ली थी वो डालूँगी। मेरी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। ये लीजिए हमारा तड़का तैयार हो गया। मैं कढ़ी में डाल देती हूँ। ये लीजिए हमारी कढ़ी तैयार हो गई है। मिलती हूँ अगली वीडियो में। Bye bye.